Hello guys, मेरा नाम है दीप और मैं स्वागत करता हूं आपका the technical fact of India पर। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जब भी Volatile और Non Volatile memory की बात की जाती है तो इन दोनों से कई लोगों को कन्फ्यूज़न होता होगा, लेकिन आज हम इसी के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के चलते हैं अपने कॉन्सेप्ट की तरफ। पहले हम बात करते हैं volatile memory के बारे में। दोस्तों, volatile memory एक ऐसी मेमोरी होती है जिसमें जब तक बिजली की सप्लाई रहेगी तब तक ही आपका डाटा स्टोर रहेगा, और जब बिजली की सप्लाई कट कर दी जाएगी उसके बाद आपका डाटा स्टोर नहीं रहेगा। इसकी एक बहुत बड़ी एग्जांपल है आपका कैलकुलेटर। जब तक आप कैलकुलेटर में कोई भी एक्शन परफॉर्म करते हैं, जैसे कि एडिशन, मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन, तब तक आपका डाटा उसमें स्टोर रहेगा। और जैसे ही आप कैलकुलेटर को बंद कर देंगे और उसके बाद दोबारा ऑन करेंगे तो आपका सारा का सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। इसी के साथ ही आपके मोबाइल या कंप्यूटर की रैम और कैशे मेमोरी, ये दोनों ही volatile memory की एग्जांपल्स हैं। दोस्तों, volatile memory में टेम्परेरी तौर पर ही डाटा स्टोर रहता है। चलिए फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं non volatile memory के बारे में। Non volatile memory आपकी ऐसी मेमोरी होती है जिसमें बिजली की सप्लाई डिस्कनेक्ट करने के बाद भी आपका डाटा स्टोर रहता है। Non volatile memory की सबसे बड़ी एग्जांपल है आपके मोबाइल या कंप्यूटर की स्टोरेज। इसके अलावा आपकी pen drive, floppy disk, CD और जो पहले यूज़ की जाती थी VCR में आपकी कैसेट्स, ये सभी non volatile memory की एग्जांपल्स हैं। दोस्तों, इस मेमोरी को आप परमानेंट मेमोरी भी कह सकते हैं क्योंकि ये सप्लाई डिस्कनेक्ट करने के बाद भी स्टोर रहती है। तो दोस्तों, मुझे लगता है कि अब आपको Volatile और Non Volatile memory के बारे में पता चल गया होगा। इसी के साथ ही अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को Like करें, कमेंट करें एंड शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे कि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इसी के साथ दोस्तों, अब हम चलते हैं और फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you so much and good bye.